आलू गोभी और मटर पनीर हम घर पर हमेशा कई तरीके से बनाते हैं, इवन रेस्टोरेंट में जाकर भी ऑर्डर करते हैं। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही डिफरेंट रेसिपी शेयर करूंगी आलू गोभी और मटर पनीर की। इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ की फूल गोभी ले ली है। फूल गोभी हमेशा ऐसे चूज़ करना है जिसके डंठल में ना हल्का सा हरापन हो और गोभी हल्का सा पीलेपन में हो, बहुत ज़्यादा वाइट गोभी नहीं लेनी है। इस तरीके से कट करके पानी में डिप करेंगे और साथ में यहाँ मैंने दो आलू ले लिए हैं और इसको भी मैंने गोभी के सेम सेम साइज़ में ही कट कर लिया है। सबसे पहले कढ़ाई में डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल। तेल गरम होते ही हम इसमें सबसे पहले आलू को फ्राई करेंगे। दो तीन मिनट ही फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। बस हल्का सा आलू में जैसे ही कलर पकड़ ले इस तरीके से बस अब हम आलू को निकाल लेंगे। आज की ये जो रेसिपी है ना, ये बहुत ही सिंपल है लेकिन टेस्ट इसका बहुत अच्छा आता है। रोटी पराठे के साथ, पूड़ी के साथ, नान के साथ और जीरा राइस के साथ बहुत ही परफेक्टली जाता है। अब मैं उसी तेल में डाल रही हूँ फूल गोभी, इसको भी हम बिल्कुल इसी तरीके से फ्राई करके निकाल लेंगे। आलू और फूल गोभी की सब्ज़ी बनाते समय हमेशा प्रॉब्लम आता है कि गोभी जो है ना गल सी जाती है, आलू बहुत ज़्यादा मैशी से हो जाते हैं। तो आज की इस रेसिपी को आप पूरा ध्यान से देखें एंड तक, बिल्कुल भी आलू और गोभी मैशी नहीं होंगे और बिल्कुल परफेक्टली सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार होगी। तो लो गोभी भी हमारी फ्राई होगी, इसको निकाल लेंगे। बढ़िया गोभी फ्राई हो गया है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है फ्राई करके डालने से। अब मैं थोड़ा सा तेल और ऐड कर रही हूँ, लगभग दो बड़े चम्मच। तेल गर्म होते ही इसमें जाएगा छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, साथ में एक छोटा चम्मच जीरा, एक मैं यहाँ पे हरी इलायची डाल रही हूँ और साथ में दो लौंग। थोड़ा सा फ्राई करेंगे, साथ साथ मैंने यहाँ पे एक तेज पत्ता भी डाल दिया है और ज़रा सा इसको फ्राई कर लेंगे कुछ सेकेंड्स के लिए। तड़का भुन गया है, अच्छे से फ्राई हो गया है। अब मैं इसमें हरी मिर्च डाल रही हूँ, दो बीच से कटी हुई, और साथ ही साथ मैं यहाँ पे प्याज डाल दूँगी रफली चॉप करके, तीन मीडियम साइज़ का। इसको हमें फ्राई कर लेना है लगभग एक मिनट। प्याज को बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं बनाएंगे, बस हल्का सा एक मिनट फ्राई करते साथ ही अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच, और अब हम इसको तीन से चार मिनट बढ़िया से फ्राई करेंगे। प्याज अदरक लहसुन बढ़िया से भुन गए हैं, कलर अच्छे से चेंज हो गया है, कच्चापन दूर हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे तीन मीडियम साइज़ का टमाटर। इस रेसिपी में टमाटर थोड़ा सा ज़्यादा डालें तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा, खट्टा खट्टा सा बढ़िया टेस्ट आएगा। थोड़ा सा नमक डाल के अब हम टमाटर के सॉफ्ट होने तक इन सारे चीज़ों को फ्राई करेंगे। गोभी और आलू को हमेशा मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है क्योंकि हमें उसको पूरी तरीके से पकाना नहीं है, बस हल्का सा फ्राई करके निकाल लेना है। तो लो हमारा ये मसाला भी भुन गया है। अब हम इसमें डाल देंगे डेढ़ छोटे चम्मच कसूरी मेथी, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। मसाला जलना नहीं चाहिए, इसलिए थोड़ा सा गैस की फ्लेम को अपने हिसाब से रेगुलेट करें। तो इसको मैंने एक मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है, मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी लगभग डेढ़ से दो चम्मच, बड़े चम्मच दही। दही डालते साथ ही तुरंत मिक्स करना है और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पर कर देना है ताकि दही हमारी बिल्कुल भी फटे नहीं। तुरंत मिक्स करते साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे बिल्कुल थोड़ा सा पानी, लगभग तीन से चार बड़े चम्मच पानी डाल देंगे तो टेम्परेचर भी डाउन हो जाएगा और दही फटेगी नहीं। बस अब हमें भुनाई करनी है इसकी जब तक कि तेल अलग ना होने लग जाए। तो यहाँ पर मैंने लगभग चार से पाँच मिनट अच्छे से भुनाई कर ली है, तेल छूटने लगा है, बढ़िया तरीके से मसाले हमारे भुन गए हैं। गोभी की सब्ज़ी में थोड़ा सा रिच टेस्ट और टेक्सचर देने के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ फ्रेश क्रीम। मैंने आधा कप लिया है लेकिन पूरा नहीं डालूंगी, यहाँ से लगभग मैं आधा ही डालूंगी। लगभग लगभग तीन से चार बड़े चम्मच हम फ्रेश क्रीम डालेंगे। फ्रेश क्रीम ना हो तो दूध की मलाई जो है ना ऊपर की, वो भी आप डाल सकते हो, या फिर मार्केट में बहुत सारा फ्रेश क्रीम मिल जाता है, उसको भी आप कोई से भी ब्रांड का डाल सकते हो। इसे डालकर अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और भुनाई करेंगे तेल अलग होने तक। बहुत ही बढ़िया सी गोभी की सब्ज़ी बनके तैयार होती है, बिल्कुल बहुत ही रिच टेक्सचर आता है। अब आप इस सब्ज़ी को चाहे तो सूखी बना लो, चाहे तो थोड़ी सी ग्रेवी वाली बनाओ, लेकिन टेस्ट अमेजिंग आता है। यहाँ पे मैंने एक छोटी कटोरी फ्रोज़न पीस डाल दिए, साथ में फ्राई किया हुआ आलू और साथ में फ्राई किया हुआ फूल गोभी डाल देंगे। सारे चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे मसालों के साथ। अगर आप फ्रोज़न पीस की जगह फ्रेश मटर का इस्तेमाल कर रहे हो तो शुरू में ही डाल दें मसाले भूनते समय, क्योंकि मटर जो है ताज़े मटर पकने में टाइम लगता है। तो लो मैंने पका लिया। अब मैं इसमें एक गिलास पानी डालूंगी। बहुत ज़्यादा पतली तरी वाली नहीं बनाने वाली हूँ, थोड़ी सी सूखी सूखी सब्ज़ी बनेगी। साथ में हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और अच्छी तरीके से सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। गोभी और आलू की सब्ज़ी जब भी बना रहे हो, गोभी और आलू दोनों को ही फ्राई करके डालें, इससे गोभी जो है ना मैशी नहीं होंगे, टूटेंगे नहीं। अब हम इसको थोड़ा सा ढक के पकाएंगे लगभग पाँच सात मिनट या पूरी तरीके से पकने तक। बीच में एक दो बार चला ज़रूर ले। यहाँ पे पाँच सात मिनट पकाने के बाद ढक्कन खोल लिया है, इसको एक बार मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं टेक्सचर गोभी बिल्कुल मैशी नहीं है। चेक करेंगे आलू गोभी पका है या नहीं, नहीं पका हो तो वापस से ढक कर पका ले। लास्ट में डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला और साथ साथ मैं यहाँ पे 250 ग्राम पनीर डाल रही हूँ, जिसको मैंने फ्राई नहीं किया है क्योंकि यहाँ पे पनीर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट मिलते हैं, तो मैं पनीर को फ्राई करके नहीं ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो फ्राई करके भी थोड़ा ज़रा सा फ्राई करके भी ऐड कर सकते हो। थोड़ा कटा धनिया डालेंगे और हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। सब्ज़ी पक चुकी है, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं चलाना है, हल्के हाथों से। तो इस तरीके से अगर आप गोभी आलू और पनीर की सब्ज़ी बनाएंगे ना तो आलू मैशी नहीं होगा, गोभी बिल्कुल भी टूटेगी नहीं, बिल्कुल भी मैशी सी नहीं होगी। बस तैयार। लास्ट में थोड़ा सा धनिया डालेंगे और जो बचा हुआ क्रीम था उसको भी आप चाहे तो यहीं पर डाल दें या गार्निश करने के लिए लास्ट में सर्व करने के बाद ऊपर से ऐड करें। तैयार है हमारी ज़बरदस्त टेस्टी बहुत ही डिलीशियस गोभी आलू मटर पनीर की सब्ज़ी। अगर आपको तरी वाली बनानी हो ना तो थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालें और उबाल लें, बहुत ही टेस्टी बनती है, एकदम डिफरेंट रेसिपी है। क्रीम डालने की वजह से ना बहुत ही रिच टेक्सचर आता है, टेस्ट आता है। इसको आप पूरी पराठे के साथ, नान के साथ या फिर दाल और जीरा राइस के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे मैंने सर्व करने के बाद थोड़ा सा लास्ट में क्रीम और धनिया से वापस से गार्निश कर दिया है। तैयार है हमारी बहुत ही सिंपल लेकिन बहुत ही टेस्टी गोभी आलू मटर पनीर की रेसिपी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना।